इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। ट्यूफिकेन बीस कैपसूल रेटिनोईड्स यानि की विटमिने डेरिवेटिव नामक दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका उपयोग गंभीर मुहासे के इलाज के लिए किया जाता है, जो अन्य उपचारों के लिए प्रभावी होता है। ट्यूफिकेन बीस कैपसूल का इस्तेमाल आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधी के अनुसार किया जाना चाहिए। इसे भूजन के साथ लें और प्रतीक दिन एक ही समय पर ताकि खुराक छूटने से बचा जा सके। आपके लक्षनों में सुधार होने में कई सप्ताह लग सकते हैं, लेकिन अधिक फायदे के लिए नियमित रूप से दवा लेते रहें। अगर आपको कुछ सप्ताह बाद कोई सुधार नहीं दिखे, तो अपने डॉक्टर को दोबारा मिलें। सबसे सामाने साइड एफेक्ट में रूखी तवचा, रैश और लीवर एंजाइम में बढ़ जाना शामिल हैं। वे आमतौर पर गंभीर नहीं होते हैं और आमतौर पर दवा का आदी होने के बाद गायब हो जाते हैं। लेकिन अगर ये आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं। ट्यूफिकन बीस कैपसूल आपको धूप के प्रती अधिक समविदंशील बना सकता है, इसलिए आपको धूप से बचना चाहिए। ये आपकी तवचा को और अधिक नाजुग बना सकता है। इलाज के दौरान किसी भी तरह की वैकसिंग यानि की बालों को हटाना या लेजर ट्रीटमेंट से बचें। इसके अलावा इससे मूह, होंट और आँखों में सूखापन हो सकता है, इसलिए खूब पानी पीएं और मॉइस्चराइजर का इस्तेमाल करें। इस दवा से जन्न दोश हो सकता है। अगर आप गर्भवती हैं या गर्भावस्था की योजना बना रही हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। झाल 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 झाल